साफ शब्दों में कह रहे हैं कि अंकेक्षण के क्रम में अयोग्य मृत लाभुकों को सहायता राशि भुगतान करने का मामला प्रकाश में आया है। लाभुकों के चयन हेतु निर्गत विभागीय निर्देशों के आलोक में जो मापदंड तय किया गया उसका पालन नहीं किया गया। बार बार नजरअंदाज कर करके ऐसे लोगों को भुगतान करके खुल करके एक बड़ा घोटाला हुआ है। ये तो उन्हीं के विभाग का है ना, और प्रमाण दिए हुए हैं कि अठारह उन्नीस से लोग न्याय के लिए लड़ रहा है। ये डॉक्टर एन सरवण कुमार जी का उनका पत्र जारी हुआ है और उस पत्र के तहत उन्होंने साफ शब्दों में कह रहे हैं कि अंकेक्षण के क्रम में अयोग्य मृत लाभुकों को सहायता राशि भुगतान करने का मामला प्रकाश में आया है। लाभुकों के चयन हेतु निर्गत विभागीय निर्देशों के आलोक में जो मापदंड तय किया गया उसका पालन नहीं किया गया। बार बार नजरअंदाज कर करके ऐसे लोगों को भुगतान करके खुल करके एक बड़ा घोटाला हुआ है। अब एक उदाहरण आपको दे दें, ये हमारे ही विधानसभा क्षेत्र का मामला है। ये शिवद शिवदयाल मांझी है और ये मृतक है और इसके अकाउंट में पैसा दिया गया। लोगों ने, ये रामगढ़ प्रखंड के अंतर्गत लोगों ने वहां आवेदन दिया है और आज तक कार्रवाई नहीं हुआ। डीडीसी को भी दो दिन पहले हमने कहा, सत्ताधारी दल के राजनीतिक दबाव में ऐसे लोगों को बचाया जा रहा है। खुल कर करके आपके प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना हो, मनरेगा हो या इस तरह के योजना जिससे कि लाभार्थी गरीबों को लाभ मिलता है, कैसे एक बड़ा खेल हो रहा है, इसका उच्च स्तरीय जांच कराए सरकार और उसकी वसूली करे। भारत सरकार के पैसे की लूट की छूट की वातावरण बिहार सरकार में बैठे हुए भ्रष्ट और हस्तिनापुर के गुलाम पदाधिकारी किस तरह से कर रहे हैं। अब इससे बड़ा बड़ा प्रमाण क्या होगा? ये तो उन्हीं के विभाग का है ना, और प्रमाण दिए हुए हैं कि अठारह उन्नीस से लोग न्याय के लिए लड़ रहा है, गलत आदमी के नाम पर पैसा निकाला जा रहा है, एक्शन नहीं होना, कार्रवाई नहीं होना, सारा प्रमाण उपलब्ध करा दिया। वहां के डीडीसी को भी हमने कहा, वहां लोग नीचे से लेके ऊपर तक आवेदन दिया है, फिर एक्शन क्यों नहीं होना? सरकार का सत्ता के दबाव में पदाधिकारी इतने लाचार और बेबस क्यों हैं? और अगर जो ये है बड़ा घोटाला है तो ये उच्च स्तरीय जांच कराए, हाई कोर्ट के सिटिंग जज या सीबीआई को दे कि भारत सरकार के ये अरबों रुपया का घोटाला किया गया है और इस घोटाला में जो जो पदाधिकारी या सत्ता से जुड़े लोग हैं उस पर एक्शन हो। ये कमीशन खोरी करने वाले लोग जांच कराने से भाग रहे हैं।